Hello learners, welcome to iLearn। iLearn पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। खासतौर से हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए हमने शुरू किया है संविधान का कोर्स। और संविधान के अंदर हम जान रहे हैं कि संविधान की जो वास्तविक पृष्ठभूमि है क्या रही है और किस तरीके से न्यायिक घटनाओं का इसके ऊपर प्रभाव पड़ा है, किस तरीके से राजनीतिक घटनाक्रमों का इसके ऊपर प्रभाव पड़ा है, उनके बारे में हम विस्तार से जान रहे हैं। और कंपटीशन एग्जाम्स के अंदर ये हमें किस तरीके से हेल्प करेगा उसके दृष्टिकोण से भी हम इसको समझने का प्रयास कर रहे हैं। सारे अनुच्छेद, सारी अनुसूचियाँ, सब कुछ हम इसमें जानेंगे। सबसे पहले हमने इसमें शुरू किया है जो Lesson है पहला, संविधान के लिए प्रस्तावना, the preamble to the constitution. Starting के दो वीडियोस के अंदर हम इसके अंदर जो गूढ़ रहस्य के जो शब्द आए उनके बारे में हम जान चुके हैं, तो उसके लिए आप पहले के दो वीडियोस देख सकते हैं और उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न का जवाब खोजने की कोशिश करेंगे। क्या संविधान के लिए प्रदत्त प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इतना कुछ हमें बताती है, संविधान के उद्देश्यों को दिखाती है। अगर कोई कहे कि क्या ये वाकई में संविधान का हिस्सा ही नहीं है, तो आपका रिएक्शन क्या होगा? आज इस प्रश्न का जवाब हम खोजेंगे। देखिए, संविधान की जो व्याख्या करने का अधिकार है वह सुप्रीम कोर्ट के पास है, हम सब जानते हैं। तो इस प्रश्न का जवाब भी हमें सुप्रीम कोर्ट ने जो कुछ इंपॉर्टेंट केसेज हैं उसके अंदर किस प्रकार से इसकी व्याख्या करी है उसके द्वारा ही हम इसको जान पाएंगे। पहला केस आता है बेरूबारी केस, जो कि 1960 के अंदर हुआ, और जो केशवानंद भारती का केस है जो कि 1973 में हुआ। तो पहले केस को हम देखते हैं क्या व्याख्या करी है सुप्रीम कोर्ट ने। आइए शुरू करते हैं। बेरूबारी केस, इसके बारे में कुछ सामान्य सी जानकारी हम देख रहे हैं। देखिए, बेरूबारी एक छोटा सा भूभाग था जो कि बंगाल के पास पड़ता है। हुआ क्या, इसकी जो मैक्सिमम पॉपुलेशन थी वो मुस्लिम थी, लेकिन जो विभाजन के दौरान है यह भारत का हिस्सा रह गया। अब पाकिस्तान ने इसका विरोध किया तो भारत सरकार ने इसे पूर्वी पाकिस्तान को सौंपने का फैसला किया। पूर्वी पाकिस्तान उस समय का बांग्लादेश था, तब दोनों पाकिस्तान एक हुआ करते थे, ठीक है। अब भारत जैसे ये फैसला हुआ, भारत सरकार के इस फैसले का बहुत सारे संगठनों ने विरोध करना शुरू कर दिया, क्योंकि राष्ट्र की एकता, अखंडता, संप्रभुता, इन सब के जो सवाल हैं वो उठ रहे थे और देशभक्ति का जो राग था उस टाइम चरम पर था ही। तो बहुत सारे संगठनों ने इसका विरोध करना है वो स्टार्ट कर दिया। लड़ाई जो है सड़कों पर ही नहीं लड़ी गई, बल्कि सुप्रीम कोर्ट तक भी गई। सुप्रीम कोर्ट में याचिकाकर्ताओं ने क्या तर्क दिया कि जो संप्रभुता की शक्ति है वह प्रस्तावना के अनुसार भारत के लोगों में निहित है। हमने प्रस्तावना की जो पहली लाइन जो पढ़ी थी, हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, और हमने पहले वीडियो में जाना भी कि ये जो संप्रभुत्व, ये जो हम भारत के लोग हैं, यह बताता है कि संविधान निर्माताओं के पास शक्ति कहाँ से है। तो उन्होंने इसी का हवाला दिया और कहा कि जो संप्रभुता की जो ताकत है वह तो भारत की जनता के अंदर है और यह संविधान की प्रस्तावना बताती है। तो इस भूभाग को पाकिस्तान को सौंपने से पहले जनमत संग्रह किया जाना अनिवार्य है। ऐसी याचिका है वह सुप्रीम कोर्ट के अंदर लगी। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस याचिका के ऊपर क्या जजमेंट दिया देखते हैं।
कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं बेरूबारी केस के फैसले से जुड़ी हुई। सुप्रीम कोर्ट ने माना कि जो प्रस्तावना है वह संविधान निर्माताओं के मस्तिष्क की कुंजी है और यह सामान्य उद्देश्यों को दिखा सकती है। केवल सामान्य उद्देश्यों को दिखाने के लिए प्रस्तावना को माना और क्लियरली यह कह दिया कि प्रस्तावना है भारतीय संविधान का हिस्सा ही नहीं है। एक तरीके से अब जो प्रस्तावना है वो संविधान का हिस्सा ही नहीं है, वह बिल्कुल सेपरेट उसको कर दिया गया वहां से। इसके बाद आया कि जो सरकार को प्राप्त शक्तियां हैं उसका स्रोत भी प्रस्तावना नहीं है, तो अब ना तो शक्तियों का स्रोत रही और ना ही संविधान का हिस्सा रही। तो प्रस्तावना है वह इस स्टेज पर तो बिल्कुल भी खारिज हो गई, इसका कोई महत्व नहीं रहा। फिर सुप्रीम कोर्ट ने माना कि जो शक्तियों का वर्णन है वह तो संविधान में है, ना कि प्रस्तावना में। प्रस्तावना के अंदर शक्तियों का वर्णन नहीं है। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है कि भारत के जो किसी भी भूभाग को विदेशी क्षेत्र को सौंपने से की कोई व्यवस्था नहीं है, अतः यह संविधान संशोधन के माध्यम से ही संभव है। संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की गई थी कि अगर कोई क्षेत्र उसको विदेशी क्षेत्र को सौंपना है तो क्या प्रक्रिया रहेगी। तो इसके लिए फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर सौंपना ही है तो अभी तक तो कोई व्यवस्था है नहीं, लेकिन अगर आप संविधान संशोधन कर दो तो ऐसी व्यवस्था बन जाएगी, इसके बाद आप सौंप सकते हो। इसके बाद जो है संविधान संशोधन किया गया और बेरूबारी को जो है फाइनली पूर्वी पाकिस्तान को सौंप दिया गया। इसके बाद एक केस आता है गोलकनाथ केस। गोलकनाथ केस ने प्रस्तावना के जो महत्व है उसको और कम कर दिया। देखिए जो आर्टिकल 368 है जो संसद को पावर देता है संविधान संशोधन की, तो इसके बाद जो गोलकनाथ केस है इसके बाद फैसला आया कि जो संविधान का कोई भी भाग है उसको संसद संशोधित कर सकती है, यानी कि 368 की पावर है वह यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई। अब हुआ क्या, 368 के तहत जो संशोधन होते हैं उनको प्रस्तावना भी नहीं रोक सकती, ऐसा भी जजमेंट के अंदर कह दिया गया। साथ ही साथ प्रस्तावना का एक और महत्व कम किया कि जो प्रस्तावना है भारतीय संविधान की अनुच्छेदों की भाषा को भी नहीं रोक सकती। तो ना तो आप अनुच्छेदों की भाषा की व्याख्या के लिए अब आप प्रस्तावना का इस्तेमाल कर सकते हैं और ना ही अगर कोई संशोधन हो रहा है तो उसे आप प्रस्तावना का हवाला देकर रोक सकते हैं। तो प्रस्तावना की जो पावर है यहाँ से और ज़्यादा डिक्रीज होना स्टार्ट हो गई। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट केस आया वो था केशवानंद भारती का केस। आज तक का सबसे इम्पोर्टेंट केस रहा है ये। केशवानंद भारती के केस के बारे में कुछ बेसिक डिटेल देखिए। जो है केशवानंद और केरल सरकार के मध्य था। हुआ क्या था, केशवानंद एक मठ चलाते थे, तो इनकी जो ज़मीन है वह केरल सरकार ने अधिग्रहण कर ली थी और इसके बाद जो है इन्होंने याचिका दायर करी और याचिका जो है सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची और इस केस में जो है संविधान के बहुत सारे पॉइंट्स की जो है व्याख्या की गई। बहुत ऐतिहासिक फैसला था, इसने प्रस्तावना को भी संविधान में महत्वपूर्ण बना दिया। देखिए इसके फैसले से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट बातें।
केशवानंद भारती केस में स्पष्ट कर दिया है कि एक तो जो प्रस्तावना है वह भारतीय संविधान का हिस्सा है। तो कुल मिला के जो बेरूबारी केस के बाद जो एक इमेज बनी थी प्रस्तावना की, वह यहाँ आके खत्म हो गई और फाइनली जो है constitution का हिस्सा बन गई प्रस्तावना। और जो शक्ति का स्रोत वाला पॉइंट है उसके ऊपर केशवानंद भारती केस में भी ये माना गया कि ये वाकई में शक्ति का स्रोत नहीं है और ना ही नियंत्रण का स्रोत है। किसी तरीके से संविधान पर नियंत्रण स्थापित नहीं कर सकती प्रस्तावना और ना ही शक्ति की व्याख्या के लिए हम प्रस्तावना की ओर देखेंगे। हाँ, लेकिन अगर कानून की व्याख्या अगर अस्पष्ट है तो प्रस्तावना उसकी व्याख्या में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कानून अगर कहीं अस्पष्ट है तो क्योंकि यह मस्तिष्क की कुंजी रही है, तो फिर अगर अस्पष्ट व्याख्या है तो संविधान की जो मस्तिष्क की कुंजी है उसकी तरफ देखने का जो जरिया है वह तो प्रस्तावना ही बचती है। तो अब प्रस्तावना की ओर देखा जाएगा और व्याख्या के अंदर इसका सहारा लिया जाएगा। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए, प्रस्तावना संविधान की व्याख्या के में अंदर भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी कि केशवानंद भारती केस के बाद प्रस्तावना जो है वह संविधान का हिस्सा बन गई, एक पॉइंट। और जो दूसरा निकल के आता, कानून की व्याख्या अगर स्पष्ट हो तो व्याख्या में सहारा लिया जा सकता है। और जो तीसरा जो निकल के आया, अगर संविधान की व्याख्या स्पष्ट है तो आप प्रस्तावना का सहारा ले सकते हैं। तो केशवानंद भारती केस के बाद जो है प्रस्तावना की जो पावर है वह यहाँ से बढ़ना शुरू हो गई। तो इस तरीके से हम समझ पाए हैं कि प्रस्तावना जो है वह संविधान का वर्तमान समय में एक अभिन्न हिस्सा है। कुछ समय पहले जब बेरूबारी का जो केस आया उसके बाद काफ़ी समय तक यानी कि 1973 तक यह संविधान का हिस्सा नहीं रही, लेकिन अब संविधान का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है और व्याख्याओं के अंदर यह काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका iLearn के साथ जुड़ने के लिए। रेगुलर वीडियोस देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन दबा के रखिए, जिससे कि आपको अगले Lesson हैं वो टाइम के ऊपर मिलते रहे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।